गांधी बाड़वा का ओपरेशन पंजाब अभी पूरा हुआ नहीं है क्योंकि न तो कैप्टन अमरिंदर सिंग ने हारमानी है और नहीं नवजोद सिंग सिध्धु की महत्वा कांशाई ही खत्म हुई है सिध्धु सिर्फ प्रदेश अध्यक्षपत से संतुष्ट नहीं है और नहीं कैप्टन ने अपने रिटार्मेंट की तयारी शुरू की है दोनों के बीच सबसे बड़ा पेंच सी-म कैंडिडेट बनने का है सोनिय गांधी को अभी ये तै करना है कि पंजाब कॉंग्रेस किसके चेहरे को आगे कर चुनावी मैदान में उतरेगी क्योंकि पंजाब की लड़ाई अब दो चेहरों के बीच फसी है कॉंग्रेस का चुनावी चेहरा कैप्टन अमरिदर सिंग होंगे या फिर नवजूत सिंग सिध्धू जब तक ये पेज नहीं सुलच जाता पंजाब कॉंग्रेस में धूम धलाम होता ही रहेगा पिछले दिनों एक दूसरे के गले लगकर सिध्धू और कैप्टन ने जो तस्वीर दिखाई वह सब बस देखने के ही लिए था और ये संदेश देने के लिए कि अब सारे मामले सुलच गए है लेकिन पंजाब के प्रभारी हरिश रावत ने कुछ ऐसा कह दिया कि कैप्टन और सिध्धू के विवाद का असली चेहरा सब के सामने आ गया अरिश रावत ने खुद स्वीकार किया है कि अभी भी कुछ ऐसे मुद्धे हैं जिनका समाधान होना बाकी है रावत उस तीन सदस्य टीम का नित्रत्व भी कर रही हैं जिनहें सूनिया गांधी ने कैप्टन सिध्धू विवाद को सुलचाने की जिम्मदारी दी है रावत ने आगे कहा कि हम ये नहीं कहते कि सारे विवाद सुलच गए हैं हम एक डैनमिक पार्टी हैं पंजाब के सीनियर नेता के साथ साथ कैप्टन और सिध्धू खुद इस बात को जानते हैं कि 2022 सुनाव के लिए सब को साथ मिलकर शलने की जरुवत है इस सुनाव को जीतने के लिए इतिहास ने हमें बड़ी जिम्मदारी दी है रावत विवाद को कम करने के लिए कैप्टन सिध्धू की तारिफ भी करते हैं उन्होंने कैप्टन की उदारता और अपने प्रतिद्वंदी को आशिरवाद देने के लिए और सिध्धू की तत्वरता को धन्यवाद भी किया रावत ने कहा कि वो आशा करते हैं कि आगे भी भविश ऐसा हो रावत कहते हैं कि हमारा उद्देश 2022 का पंजाब चुनाव है क्योंकि हम चाहते हैं फ्रंट से कोई लीड करे जिसमें सिध्धू की आकरामकता जरूरी है हमें कैप्टन अमरिंदर सिंग के अनुभव की भी जरूत है सिध्धू के सीम कैंडिडेट के सवाल पर रावत में इस फैसले को सीधे हाई कमान के लिए छोड़ दिया रावत में कहा कि इस पर हाई कमान फैसला लेगा इसके लिए और भी उम्मीदवार हो सकते हैं चुनाव के बाद मुख्यमंत्री पर फैसला लेने का सिस्टम है हाई कमान इस पर तै करेगा और वही हम सभी को स्विकार होगा मतलब साफ है कि कॉंग्रेस ना तो कैप्टन को सीम कैंडिडेट घोशत करना चाहती है और ना सिध्धू को कॉंग्रेस की कोशिश जैसे तैसे चुनाव निप्टाने की है और इस दोरान दोनों के बीच विवाद को रोक कर रखना है लेकिन कैप्टन जितनी आसानी से सिध्धू को प्रदेश रध्यक्ष बनाये जाने पर तयार हो गए उस से जाहिर है कि वे सिएम कैंडिडेट बनना चाहते हैं लेकिन कॉंग्रेस ऐसा कर नहीं रही है यहीं और इसी सवाल पर पेंच फसा हुआ है पंजाब कॉंग्रेस में कैप्टन सिध्धू विवाद पिछले चुनाव के बाद से ही शुरू हो गया था जब प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद से ही सिध्धू लगभग अलग थलग दिख रहे थे मंत्री बने लेकिन मनपसंद विवाग नहीं मिलने की वजह से दो साल बाद इस्तीफा दे दिया इसके बाद से कई ऐसे मौक्य आए जब नवजूद सिंग सिध्धू ने सर्वजनिक मंट से कैप्टन सरकार की आलोचना की इन आलोचनाओं और पार्टी में बड़ी भूमेका की मांग ने कैप्टन सिध्धू विवाद को और वढ़ा दिया अला कमान से कई मौकातों के बाद जब सिध्धू को पंजाब कॉंग्रिस की कवान मिली तो कैप्टन की ओर से आलोचनाओं के लिए सर्वजनिक रूप से माफी की मांग की गई हाला कि अभी तक सिध्धू ने माफी तो नहीं मांगी है लेकिन ताज पोशी के दिन कैप्टन सिध्धू की मुस्कुराती तस्वीर अब पंजाब कॉंग्रिस में शांती का दावा कर रही है हाला कि इस तस्वीर को अभी भी कुछ लोग फोटो शॉप ही मानते हैं फिलाल हरी शावत इन दोनों के बीच विवाद सुलजाने की कोशिश कर रही है जिसकी सिम्धारी खुद कॉंग्रिस की कारिय कारिय अध्यक्षा सुनिया गांधी की तरफ से मिली है रिपोर्ट न्यूस अफ इंडिया